लेकिन हमने तो ये सुना है कि आप जैसे कांग्रेस पार्टी के साथ बात चल रही है, आपको कौन सी सीटें उनको चाहिए वो अपनी दरकार देते हैं, तो आप तो इंटरव्यू ले लेते हैं पूरा, आपकी टीम जो जाती है पूछती है अच्छा बताओ कौन उम्मीदवार होगा, कितना वोट तुम लोगों को आएगा, पहले पूछते हैं उनसे।
देखिए, स्वाभाविक है, जब आप बीजेपी से लड़ रहे हैं, बीजेपी सामने है आपके, तो आपको अपना समीकरण ठीक रखना पड़ेगा। बीजेपी समीकरण बनाती है, बीजेपी अपना बूथ और जिले में भी संदेश देती है। जो जाति वाली बात आपने कही, क्या मुख्यमंत्रियों को बनाने पे बीजेपी नहीं कह रही थी, या वो अपने प्रिय चैनलों से ही नहीं कहलवा रही थी कि उन्होंने देखिए कितना अच्छा फैसला लिया है कि पिछड़ों को भी उन्होंने मौका दे दिया, रणनीति के तहत मुख्यमंत्री बनाए। जो पार्टी मुख्यमंत्री बनाने पर जाति देखती हो तो उससे बड़ी जातिवादी पार्टी कौन है? और फिर जो इंटरव्यू लेने की बात है, चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो या हमारे सहयोगी दल हैं, ये हमारी मदद करें, हम उनकी मदद करें, क्योंकि जब हमें फील्ड में रहना है तो कम से कम हमें ये देखना पड़ेगा कि जो प्रत्याशी है वो क्षेत्र में रहा है कि नहीं रहा है, क्षेत्र में उसके पास कुछ समीकरण है कि नहीं है। क्योंकि जिस पार्टी से आप लड़ रहे हैं वो 60% की तैयारी कर रही है, कई लोकसभा में उन्हें 50% से ज्यादा वोट मिला है। तो अगर 50% से ज्यादा वोट पाने वाली बीजेपी है और उसके पास हर कुछ साधन है, सब टीवी चैनल उनके साथ हैं, लेकिन IndiaTV नहीं है उनके साथ। सोचो, हमें एक रणनीति तो बनानी पड़ेगी कि भाई मीडिया से, मीडिया के लिए क्या हमारी स्ट्रेटजी है, चुनाव लड़ने के लिए हमारे पास क्या स्ट्रेटजी है। उनके पास तो ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स है, थोड़ा भी इधर उधर हो जाओगे उनके पास एजेंसी चली जाएगी, आपको ढूंढ लाएगी, आपको बदनाम कर देगी, आपको अपमानित कर देंगे। तो आपके पास कम से कम स्ट्रेटजी तो हो कि आप उनसे कैसे लड़ोगे। वो पढ़े लिखे लोग हैं, बुद्धिजीवी लोग हैं, एलिट क्लास से लड़ रहे हैं हम लोग। हमारा वोटर किसान है, गरीब है, हमें 10 बार समझाना पड़ता है तब वो समझते हैं। और फिर बीजेपी को जब हार दिखाई देती है तो वो भगवान के पीछे छिप जाती है जाके।
तो कांग्रेस क्या, क्या जवाब क्या मिल रहा है आपको, कितनी सीटों की ताकत आप समझते हैं कांग्रेस की है?
मुझे उम्मीद है कि कांग्रेस पार्टी समझदार पार्टी है, देश की बहुत पुरानी पार्टी है, वो समझदारी से फैसला लेगी और इंडिया गठबंधन के साथ जो दल हैं उनका भी सम्मान करेगी।
समझदार पार्टी है तो मतलब ज्यादा सीटें ना मांगे, यही कहना चाह रहे हैं आप?
जो जमीन पर लड़ रहे हैं उनको आगे और लड़ने दो आप। जो जमीन पर लड़ाई लड़ रहे हैं उनको मौका देना चाहिए, जो जमीन पर मुकाबला कर रहे हैं।
उनको मौका मिलना चाहिए।
अभी आपने कहा परिस्थिति बदल गई है इसलिए हम कांग्रेस के साथ हैं, फिर आप कह रहे हैं जमीन पर हम ही हैं, भाई साहब आप ही हैं लीडरशिप रोल के अंदर। अब ऐसा लग रहा है कि हमारे साथ तो आ गए, मजबूरी हो गई कि अब कुछ सीटें इनको भी देनी पड़ेंगी।
नहीं नहीं, जब गठबंधन समाजवादी लोग करते हैं पूरे सम्मान के साथ करते हैं और साथ लेने, क्योंकि लड़ाई इस बात की नहीं है कि हम ज्यादा सीटें लड़ें या कोई और दल ज्यादा सीटें लड़े। सवाल यह है कि बीजेपी को बचाना है, बीजेपी से बचाना है देश को, संविधान और हमें अपना लोकतंत्र बचाना है। ये सरकार में दोबारा आ गए तो वोट डालने का अधिकार भी छीन लेंगे ये लोग। बाबा साहब का भीमराव अंबेडकर के संविधान बदल देंगे लोग।
ये आरोप जब आप लोग लगाते हैं कि ये आ गए तो, अ, अ, वोट डालने का अधिकार छीन लेंगे या चुनाव ही नहीं होंगे, कुछ लोग कहते हैं देश के अंदर, आप गंभीरता से आरोप लगाते हैं इस बात को? मतलब कि ये अगर इस बार तीसरी बार जीतते हैं तो सब खत्म, फिर लोकतंत्र खत्म
पूरी सिंसियरिटी के साथ मैं कहता हूं, पूरी जिम्मेदारी के साथ कहता हूं, क्या आपने हमने अभी लोकसभा नहीं देखा? जो नौजवान लोकसभा के अंदर कूदे थे वो बेरोजगार थे, अपनी बात को रखना चाहते थे। अगर उनके पक्ष को रखने के लिए सांसद आगे आए तो बताओ सभी सांसद बाहर निकाल दिए गए, नहीं निकाल दिए गए? जो हम पर राज करके गए अंग्रेज, ब्रिटिशर्स, उन्होंने जो लोकसभा बनाई, उन्होंने एक ऐसा स्थान बनाया वेल, जहाँ पर सांसद जाकर के प्रोटेस्ट कर सकते हैं, अपनी बात कह सकते हैं। बताइए नई लोकसभा में क्या वो जगह है जहाँ सांसद जाकर के प्रोटेस्ट कर सके? तो इनकी नियति ये है कि कोई प्रोटेस्ट नहीं करेगा, कोई अपनी आवाज नहीं उठाएगा। और हम लोगों ने बड़े करीब से देखा है कि इन्होंने वोट नहीं डालने दिया बहुत सारे चुनाव में। अभी सुना है कि कांग्रेस के लोग झंडा लेकर के गए थे, बहुत पीटा बीजेपी के लोगों ने उन्हें
अयोध्या में।
तो सोचिए ये क्या, क्या रास्ता निकाल रहे हैं, क्या रास्ता है ये लोकतंत्र में, ये क्या व्यवहार है किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ? इसलिए मैं कहता हूँ ये दोबारा आ गए तो वोट डालने का भी अधिकार छीन लेंगे और बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी का जो संविधान है उस संविधान को खत्म कर देंगे। आप बताइए सरकारी नौकरियाँ कहाँ हैं? क्या प्राइवेट में आरक्षण है क्या? अपने वाइस चांसलर जहाँ अपॉइंट कर दिए वहाँ क्या पीडीए के लोगों को नौकरी मिल रही है क्या? मुझे बताइए कोई यूनिवर्सिटी जहाँ पर ये अपॉइंट हो गए हों वहाँ पर कहीं पीडीए के लोगों को नौकरी दे रहे हों। सेंट्रल यूनिवर्सिटी में बताइए पीडीए वाइस चांसलर कितने हैं? स्टेट यूनिवर्सिटी में पीडीए के वाइस चांसलर कितने हैं? अगर बड़ी आबादी को आप इस तरह भेदभाव करेंगे तो बड़ी आबादी आपके साथ खिलाफ खड़ी हो जाएगी और आपको वोट के माध्यम से हटाने का काम करेगी।
ठीक, वो बात हमारी खैर वहीं रहेगी, आप कितनी सीट कांग्रेस पार्टी को देने जा रहे हैं। लेकिन सर एक चीज जो दिखती है वो ये, जैसे अभी एक ऑनलाइन बैठक हुई थी अभी इंडिया, अ, गठबंधन के सारी पार्टियों के शीर्ष नेताओं की, आप उसके अंदर नहीं थे, आपने ज्वाइन नहीं किया था, बताइएगा आप क्यों नहीं जा पाए थे उसमें? और मेरा सवाल ये था, एक जो सिनर्जी होनी चाहिए, एक साथ मिलकर एक, अ, अ, बढ़ाया हुआ कदम लगना चाहिए, वो मिसिंग लगता है इंडिया गठबंधन के अंदर हमको। अब राहुल गांधी उत्तर पूर्व से अपनी यात्रा शुरू करते हैं, न्याय यात्रा उनकी चल रही है। बहुत सारे अब हमारे जेडीयू के नेताओं ने खुलकर हमसे बातचीत करते हुए कहा कि भाई इस ये यात्रा इंडिया की यात्रा होती तो बेहतर होता, चुनाव में ढाई महीना रह गया है, ढाई महीने में राहुल जी की यात्रा अलग चल रही है, आप अपनी यूपी में यात्रा आप निकालने वाले हैं, पीडीए यात्रा। इंडिया गठबंधन अगर बना है तो उसका एक साथ समझा सोचा इनिशिएटिव क्यों नहीं दिखाई देता हमको? क्या आप मानेंगे ईमानदारी से कि वो लैकिंग है?
मुझे उम्मीद है कि आपके इन सवालों को कांग्रेस पार्टी ने भी सुना होगा।
अब वो यूपी में भी आएँगे तो आप जाएँगे उसमें, उनकी यात्रा में, राहुल गांधी की।
बीजेपी वाले अपने कार्यक्रम में नहीं बुलाते हैं मुझे, कांग्रेस वाले अपने कार्यक्रम में नहीं बुलाते हैं। यही समाजवादियों का रास्ता है।
सीटें आप बांट रहे हैं यूपी के अंदर और आप कह रहे हैं वो हमको अपने कार्यक्रम में नहीं बुलाएँगे।
नहीं, मैंने आपसे कहा ना,
अमेठी रायबरेली में उम्मीदवार आप नहीं देते हैं उनको, मतलब उनके खिलाफ
ये नेताजी के समय से हमारा ये राजनीतिक व्यवहार उस दल के साथ रहा है,
वो कायम रहेगा इस बार भी।
ये व्यवहार तो कंटिन्यू रहेगा,
ये व्यवहार केवल अमेठी रायबरेली तक ही रहेगा इस बार?
अमेठी रायबरेली तक रहेगा। और आगे मैं समझता हूँ बहुत जल्दी बड़े दल छोटे दल सब मिलकर के तय कर लेंगे कि आपस में किसको कहाँ चुनाव लड़ना है। और प्रत्याशी इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि प्रत्याशी के चयन में और प्रत्याशी के नाम का भी वोट होता है। पहले ही दिन पता लग जाता है ये प्रत्याशी टिकेगा ये नहीं टिकेगा, क्योंकि बीजेपी जैसी बड़ी पार्टी से अगर हमें मुकाबला करना है तो हमारा प्रत्याशी मजबूत हो, अच्छा प्रत्याशी हो, समीकरण में फिट हो प्रत्याशी।
अखिलेश जी, मजबूत की क्या डेफिनेशन आकेंगे आप? अमेठी से राहुल गांधी भी हार गए, अब राहुल गांधी को आप कमजोर कहेंगे, कमजोर उम्मीदवार हैं?
ऐसे तो डिप्टी सीएम हार गए वहाँ कौशाम्बी से, वो डिप्टी सीएम बन गए, ये क्या बात हुई? और लोकतंत्र में जीत हार तो चलती है, बहुत से लोग हारते हैं, बहुत से लोग हारते हैं। डिम्पल भी हार गई थी, लेकिन बाद में वो निर्विरोध चुन गई। ये क्या बात हुई? ये लोकतंत्र में तो होता है।
ठीक है, तो मैं आपकी इससे कांग्रेस की बातचीत यहीं खत्म करते हुए मैं मान के चल रहा हूँ कि आप उनको अमेठी रायबरेली देना चाहते हैं, उससे ज्यादा वो लोग ना जिद करें।
मैं मैं आपकी बात को, जो आपने सवाल पूछा था, मुझे पूरा भरोसा है कि कांग्रेस पार्टी के लोगों ने आपके सवाल को सुना होगा।
अब जो गठबंधन में जिन्होंने कहा हम नहीं जाएँगे, उनकी बात, मायावती जी की बात, ये ये हमको जो डेटा है चुनाव का वो बड़ा साफ बताता है। 2014 में जब अलग अलग लड़े थे आप लोग, भारतीय जनता पार्टी को 80 में से 73 सीटें गठबंधन के साथ मिली थी। आप और मायावती जी एक हो गए थे 2019 के चुनाव में, उनकी 9 सीटें 10 सीटें कम हो गई थी। अलायंस का फर्क पड़ता है, ये चुनाव ने हमको बताया है। आप उम्मीद करते थे कि इस बार भी हम लोग सब मिलकर के लड़ते तो बीजेपी को रोकने में, चुनौती देने में हमको आसानी होती, अगर मायावती भी होती इस अलायंस में?
ये पॉलिटिकल पार्टीज डिसीजन लेंगी और पॉलिटिकल पार्टीज ने अपना गठबंधन बनाया है, इंडिया गठबंधन है। जो बात आप समीकरण की बता रहे हैं, पिछले चुनाव में भी हम सब अलग अलग लड़े थे। भारतीय जनता पार्टी ने अपने अधिकारियों के माध्यम से बेईमानी न की होती और अपने पैसे की ताकत से लोगों को गुमराह न किया होता और थोड़ा भी चैनलों ने साथ दे दिया होता तो आज उत्तर प्रदेश में समाजवादी सरकार होती। और सबसे महत्वपूर्ण बात बता रहा हूं मैं आपको, अगर उत्तर प्रदेश में दिल्ली वाले ना आए होते तो उत्तर प्रदेश वाले तो हार ही गए थे चुनाव।
उत्तर प्रदेश में दिल्ली वाले ना आए होते,
दिल्ली वाले आकर के चुनाव न लड़ाते तो उत्तर प्रदेश वालों का तो पता नहीं लगता। ये बात तो आप भी समझते हो।
थोड़ा खुलासा करें इसके।
आप समझ लो यूपी वाले कौन कौन है और दिल्ली वाले कौन कौन है। दिल्ली वाले अगर ना आए होते, उन्होंने सहयोग न किया होता तो उत्तर प्रदेश वालों का पता नहीं लगता। और हम तो आज भी कहते हैं दिल्ली वाले हट जाएं, उत्तर प्रदेश वालों का पता ही नहीं लगेगा कहां चले गए।
नहीं, मैं सोच रहा हूं आपने दिल्ली, आप दिल्ली वाले कहे किसको नहीं, प्रियंका जी आई थी
अब पार्टी मत बदलिए आप, हमारे गठबंधन की तरह रहिए।
भाई, राहुल जी आए थे दिल्ली में। देखिए आपने, आप गुजरात कहते हैं, एक बार आपने गुजरात की बात की, गुजरात समझ में आता है कौन आते हैं, अमित शाह मोदी जी आते हैं।
नहीं, मैं
दिल्ली से कौन आता है? दिल्ली से राहुल जी आते हैं, प्रियंका जी आती हैं, केजरीवाल भी आते, केजरी, उनको मिलता, केजरीवाल जी को मिला क्या यूपी में आके?
ये, ये दिल्ली वालों के, दिल्ली वालों ने 30 हेलीकॉप्टर, कई हवाई जहाज अगर न लगाए होते, देश के प्रधानमंत्री न खड़े होते, देश के होम मिनिस्टर न खड़े होते, और तमाम जो मुख्यमंत्री और प्रदेशों के हैं, एक मुख्यमंत्री जी के साथ तो ठीक हुआ, वो उत्तर प्रदेश में बहुत प्रचार कर रहे थे, इस बार मध्य प्रदेश में उन्हें मौका नहीं मिला।
केजरीवाल जी को तो कुछ नहीं मिला। अच्छा, उस सेंस में ये उनकी ताकत है। वो कहते हैं, हमारा अगर हमारे पास मुख्यमंत्री हैं, केंद्र के मंत्री हैं अगर, और उनका जनाधार है तो हम आप सबसे काम कराते हैं। वो कहते हैं हम तो प्रधानमंत्री को प्रचार में जब उतारते हैं तो वो कार्यकर्ता की तरह काम करते हैं।
तो इसलिए हम अपनी बात बता रहे हैं कि दिल्ली वाले नहीं आए होते तो उत्तर प्रदेश वालों का नहीं पता लगता।
वो तो सब इस बार भी आएंगे।
तो इस बार उनसे भी मुकाबला करेंगे।
मायावती जी की हम लोग बात कर रहे थे, मेरा सवाल ये था कि अगर आपकी, आप चाहते थे कि वो अलायंस में आए, आपकी ख्वाहिश थी या नहीं थी?
2019 में समाजवादियों का प्रयास था कि बहुजन समाज पार्टी की नेता प्रधानमंत्री बने और उसी को लेकर के गठबंधन बनाया था। कभी-कभी कुछ चीजें भाग्य पे होती हैं, उनके भाग्य ने साथ नहीं दिया।
ये आप स्टेटमेंट जब उन्होंने आपके लिए काफी कुछ कहा उसके बाद आपने दिया था कि हम तो उनको प्रधानमंत्री बनाना चाह रहे थे, एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट है ये। ये अब आप तंज में कह रहे हैं, उलाहने में कह रहे हैं उनको कि भाई आपका, हम तो आप सीटें आती तो आप प्रधानमंत्री बनती, मायावती को प्रधानमंत्री बनाते आप?
मैं, मैं 2019 के चुनाव के बारे में बता रहा हूं। पूरा देश जानता था, पूरे उत्तर प्रदेश की जनता जानती थी कि गठबंधन इसीलिए हुआ है कि उन्हें देश की सबसे बड़ी कुर्सी पे बैठना है। और समाजवादियों ने पूरी ईमानदारी से उनका सहयोग किया, पूरी मदद की। जो जीरो थी वो 10 एमपी जीत करके गई।
उन्होंने कहा कि हमको नुकसान होता है गठबंधन का, हमारा वोट घट जाता है और हमें वोट ट्रांसफर नहीं होता हमारे सहयोगी पार्टी का, क्योंकि यहां प्रमुख दलित है, हमें इसलिए वोट नहीं मिलता।
अगर आप डे, डेटा पर बात करेंगे तो सोचिए आप, वो दस सीटें जीत गई, हम पांच सीट पर रह गए।